ए कैसे हो आगे आप लोग मुझे पता हैं आप सबी लोग ओपो फाइंड एक सेवन अल्टरा के डिटेल पोनखल वीडियो का वेट कर रहे थे हाँ यार मानता हूँ ख्लैक्सिक वीड़ाई का फोन है पर इसका मतलब ये तो नहीं है कि वो 100% परफेक्ट है जी हाँ कुछ कमिया जरूसे आपे ओपो फाइंड एक सेवन अल्टरा के अंदर है जिने आपको इससे खरीने से पहले चान लेना जरूरी है क्योंकि इन कमियों को मार्केटिंग के पीछे ऐसा स्मार्टली आपसे छुपाया जाता है कि मानूर इसके अंदर कोई कमी ही नहीं है पर ऐसा तो कभी होता नहीं है दोस्तो कोई भी गैजट कभी भी अपने आप में 100% परफेक्ट नहीं होता है हर गैजट अपने साथ कुछ positive और negative points लेकर आता है और ये एक awareness वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लेकर आता हूँ ताकि आपको सारे गैजट के बारे में सारी चीज़ें पता चले तो चले बिना समय गवाए वीडियो शुरू करते हैं पर वीडियो शुरू करने से पहले आ इस चानल को subscribe कर दो यार ऐसे informative और interesting content के लिए first thing first देखे जो चीज़े अच्छी है वो अच्छी ही मैं आपे कहने वाला हूँ पर flagship level का phone है तो flagship level के phone के हिसाब से अगर कुछ specification यहाँ पर downgraded होगे तो मैं यहाँ पर उनको खुल के criticize करने वाला हूँ सबसे पहले हम यहाँ पर design specification की ही बात करते अब design के मामली में आप rear में इसका जो design है उसके उपर ज़रा धान दीजीगा हाँ quad camera setup जो यहाँ पर provide किया गया है वो एकदम circular ring के अंदर provide किया जाता है और हाँ आपको back में leather back finish भी provide किया जाता है ओपो find x7 ultra के अंदर पर यह जो circular camera design है क्या आपको से वन्तिलस के अंदर नहीं मिलता है वीवो के अंदर नहीं मिलता है पोको के अंदर नहीं मिलता है हाँ यह सारी कमपनिया एक ही थाली के चट्टे बट्टे है जी हाँ इनकी parent company सेम ही है parent company सेम होने की वज़े से इनका R&D या फिन design department जरूस से एक जगाबाइट करी काम करता होगा तो उतने ज़्यादा changes आपको इन टीनो ब्राट के फोल्स के अंदर दिखाई नहीं देगा जी हाँ सीमिनल डिजाइन ही आपको ये सारे ब्राट्स देनी की कोशिश जरूस से कर रहे हैं पर हाँ थोड़ अपना ए आई-catching फोन है नो डाट अगर आप आतमी लोगें इसको तो एक प्रीमियम लोग प्रीमियम फिलिंग ओपो फाइन एक सेवन अल्टरा आपको देने वाला है इसमें कोई प्रॉब्लिम नहीं है 221 ग्राम्स का ओपो फाइन एक सेवन अल्टरा आता है इसकी थीकनेस आपको 9.5 mm की मिलते हैं जी हाँ थोड़ा यहाँ पे फोन जो वे थीक है IP68 की रेटिंग आपको ओपो फाइन एक सेवन अल्टरा के अंदर मिलती है तो नो डाउट स्पेसिपिकेशन और डिजैन के मामले में ओपो फाइन एक सेवन अल्टरा अलग तो नहीं कहूंगा पर सिमिलर डिजैन देनी खोशित ज़रू से यहाँ पे करता है सबसे इंपोर्टन किसी भी फोन के अंदर होता है तो वो होता है उसका डिस्प्लेए ओपो फाइन एक सेवन अल्टरा के अंदर हमें 6.82 इंच का 2K OLT LTPO डिस्प्ले दिया गया है जी हाँ एक्तम खतरनाग डिस्प्ले आपको OPPO Find X7 Ultra के अंदर OPPO ने प्रोवाइड किया है जो कि 120 Hz की High Refresh Rate के साथ आता है अब Refresh Rate यहाँ पे ज़रूस से कम है OPPO Find X7 Ultra के अंदर क्योंकि यह Refresh Rate 144 Hz का या फिर उससे ज़ादा तो Atleast होना ही चाहिए था क्योंकि flagship लेवल का फोन है पर Motorola हमें 30, 40,000, 25,000 रुपीज वाले फोन के अंदर भी 144 Hz का Refresh Rate प्रोवाइड करता है तो Refresh Rate ज़रूस से आपको यहाँ पे कम मिलेगा आप अगर पोचोगे कि भाई यार डिस्प्ले के उपर कौन सा प्रोटेक्शन लगाया है तो Gorilla Glass Victus 2 का प्रोटेक्शन यहाँ पे ओपो ने उपो Find X7 Ultra के उपर लगाया है अब Gorilla Glass Victus 2 है यहाँ पे अटलिस Gorilla Glass 5 का प्रोटेक्शन ओपो ने Find X7 Ultra के उपर लगाना चाहिए था ऐसा मुझे लगता है फ्लेक्सिप लेवल का फोन है ना यार Gorilla Glass 5 का प्रोटेक्शन हमें 25,000-30,000 रुपीज वाले फोन के अंदर में मिल जाता है इसलिए मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि अगर आप लोग 15,000 के उपर कोई फोन बेच रहे हो तो यहाँ सारी चीजे परफेक्टली प्रोटेक्ट करके दो इसमें मैं यहाँ पे कुछ भी OPPO को कहना नहीं जाओगा क्योंकि latest processor लगाया है यारोनोंने Snapdragon 8 Gen 3 और इस processor को सपोर्ट करने के लिए RAM टाइप भी अच्छा का साल लगाया है LPDDR5X RAM टाइप और UFS 4.0 का storage टाइप आपको OPPO Find X7 Ultra के अंदर मिल जाता है जिसके वज़े से आपके फोन का performance एकदम नेक्स लिवाई पर जाने वाला है जिया हाइड लिविल की गेमें आप इस processor के साथ OPPO Find X7 Ultra के अंदर आराम से कर पाऊगे यही ने एक तगड़ा camera setup भी हमें OPPO Find X7 Ultra के अंदर देखने को मिलता है जिया रेर में आपको quad camera setup मिलता है चार camera वो सारे camera 50-50 megapixel के और सारे camera's के अंदर हमें Sony के sensor प्रोवाईट की जाते हैं OPPO के दर्ब से और फ्रेंट में आपको 32 megapixel के USLP OPPO Find X7 Ultra के अंदर प्रोवाईट की जाते है अगर आप OPPO Find X7 UltraFact Detail Camera Review देखना चाहते हो तो यह वेडियो चापकर देख सेकते हो यहाँ पर मैंने OPPO Find X7 UltraFact Detail Camera Review किया है यह तो हो गई hardware की बात software के बारे में बताओ तो don't worry latest Android 14 वर्जन के साथ OPPO Find X7 Ultra यहाँ पर आता है इतने सारे hardware और software को support करने के लिए एक तगड़ी बैटरी तो हमें phone के अंदर चाहिए तो 5000 mAh की तगड़ी बैटरी आपको OPPO Find X7 Ultra के अंदर OPPO के तरप से provide की जाती है जो King 100 Watt के wire charging को support करती है और 50 Watt के wireless charging को भी support करती है पर एक बात नोट करिए का OPPO Find X7 Ultra के अंदर आपको कोई भी reverse charging का support देखने को नहीं मिलता है अब यार flagship level का phone है तो ये feature तो OPPO Find X7 Ultra के अंदर होना चाहिए ता ऐसा मुझे personally लगता है मुझे पता है आप में से कई लोग यहाँ पी कवोगी कि यार कोई भी phone अपने अपने पर फेक नहीं होता है हाँ 100% मैं agree करता हूँ पर क्या 30,000 उपीस वाले phone के अंदर हमें reverse charging का support नहीं मिलता है बस वह एक चीज़े मैं यहाँ पर highlight कर रहा हूँ Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4, NFC का support और LED slider भी आपको OPPO Find X7 Ultra के अंदर मिलता है IR blaster के साथ finger plane sensor और सारे sensor का support आपको OPPO Find X7 Ultra के अंदर OPPO के तरप से provide किया जाता है तो इन सारे points को धान में रखते हुए आपको OPPO Find X7 Ultra खरीदना चाहिए अब अगर मैं last में मेरा opinion बताओ तो दिखें no doubt एक तगड़ा camera setup एक तगड़ा processor के साथ OPPO Find X7 Ultra आता है अगर आपको high end level की gaming करनी है और एक flagship device आपको चाहिए तो OPPO Find X7 Ultra आपका next device जरू से हो सकता है आपके अगर OPPO Find X7 Ultra के बारे में कोई भी सवाल होगे तो नीचे मुझे comment में जरूर पूचे मैं हरा comment का reply करता हूँ और अगर आप टीक ब्यूरो के उपर नए होगे तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे informative और interesting वीडियोस के लिए वीडियो पसंद आया तो like शेर कर दो जैहिन बंदी मात्राम